ठीक, गुड इवनिंग एवरीवन। तो विजयम सीरीज़ के नेक्स्ट सेशन में हम लोग आ चुके हैं और आज MP ज्योग्राफी एंड पॉलिटी का जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ से हम लोग डिस्कस करना चालू करेंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते क्योंकि आपके पास भी समय कम है, तो जल्दी जल्दी डिस्कस करते हैं जितने क्वेश्चंस हो सके। पहला क्वेश्चन है, Panch Parmeshwar portal app launched in which year? बहुत बेसिक और बहुत जनरलाइज सा क्वेश्चन है कि एमपी गवर्नमेंट ने पंच परमेश्वर पोर्टल कौन से ईयर में लॉन्च किया था। ईयर है 2019, 2014, 2017 और 2023। इस क्वेश्चन को पूछने का मेन मोटिव ये है क्योंकि बेसिक सा ये आपका जो यूनिट 9 है IT वाली है ना, आईसीटी वाली, उससे भी रिलेटेड है। राहुल मिश्रा गुड इवनिंग, आशीष ओझा, पठान साहब गुड इवनिंग, सब लोगों को गुड इवनिंग। यहाँ ध्यान देते हैं अब कि पंच परमेश्वर पोर्टल अगर आप देखोगे तो आपकी यूनिट 9 में जो स्कीम्स है, आपका डिजिटल गवर्नमेंट है, ई गवर्नेंस है, उससे भी कहीं ना कहीं रिलेट है। तो इसमें ईयर है आपके पास 2019, 2014, 2017 और आपके पास एक और ईयर है 2021। तो क्या आपको इसका आंसर दिखता है? जैसे कि आप देखोगे तो जल्दी जल्दी इसके आंसर बता दीजिए, थोड़े कमेंट का साइज बड़ा कर दीजिए स्क्रीन पे, है ना, बहुत साइज छोटा है, जल्दी बताइएगा। तो जैसे कि इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं तो इसका आंसर हमें दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन टफ है, किसी का आंसर नहीं आ रहा, मतलब टफ क्वेश्चन था। ऐड कर लीजिएगा अपने नोट्स में कि Panch Parmeshwar portal started by MP government या launched by MP government in 2019, और कहीं ना कहीं ये टॉपिक आपके आईसीटी वाले से रिलेट हो जाएगा, इसलिए आप इसको वहां पर भी याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट जो है e Gram Swaraj mobile app. Question क्या है, e Gram Swaraj mobile app कौन से ईयर में लॉन्च किया गया था? बहुत बेसिक और बहुत सीधा सीधा क्वेश्चन है कि e Gram Swaraj mobile app launched in which year? 2020, 2014, 2018 और 2016। जल्दी बताइएगा। ठीक, बहुत बेसिक सा question, e Gram Swaraj mobile app launched in which year? 2020, 2014, 2018 and 2016। क्या है इसका आंसर, जल्दी जल्दी बता दीजिए। बहुत इजी क्वेश्चन है। ग्राम स्वराज बेसिकली क्या है कि रूरल डेवलपमेंट के लिए हमको ग्राम स्वराज दिखता है और इसी को हम लोग ऑनलाइन एस्पेक्ट पे जब देखते हैं, डिजिटलाइजेशन के लिए देखते हैं, तो इसका हमें क्या आंसर दिखता है। अभिषेक और अंकिता ने आंसर लगभग करेक्ट दे दिया, इसका आंसर है 2020। तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा कि e Gram Swaraj mobile app launched by MP government in which year, तो 2020 में एमपी गवर्नमेंट ने e Gram Swaraj mobile app लेके आए थे, इसको यहाँ से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है MPLRC Madhya Pradesh land revenue code was enacted in which year? बहुत सिंपल सा कि मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता है ना, एक्ट जो है उसे कौन से ईयर में इनैक्ट किया गया था? ऑप्शन है आपका second of October 1959, third of October 1958, second of November 1959 और थर्ड ऑफ नवंबर 1958। जैसे ही आप लोग ये आंसर देखते हो, जैसे ही आप लोग ये ऑप्शंस देख रहे हो, तो मैं आपको एमपीएलआरसी के बारे में दो चार चीज़ें बता, बता देता हूँ कि एमपीएलआरसी जो है आपके मध्य प्रदेश में जितने भी लैंड रेवेन्यू से रिलेटेड मामले होते हैं, चाहे वो स-, ज़मीन का बटांकन हो, सीमांकन हो, परिवार विवाद हो, ज़मीन से रिलेटेड मामले में, वो सब एमपीएलआरसी में उसके रिलेटेड प्रोविजंस दिए हुए हैं। और सभी लोग आंसर कमेंट सेक्शन में स्वाति, मृणालिनी, प्रीति, रौनक, आनंद क्लासेस, सभी लोग इसका आंसर करेक्ट दे रहे हैं। 2 अक्टूबर 1959 को Madhya Pradesh land revenue code enact हुआ था और इसको कहा जाता है act number 1 of MP government. कौन सा नंबर का एक्ट है एमपी गवर्नमेंट का? Act number 1 of MP government और रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंडर में आपको एक्ट दिखाई देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं यहां से। How many committees were initially constituted in the Gram Sabha under the MP Panchayati Raj Act 1993? कि मध्य प्रदेश का जो पंचायती राज एक्ट आया था 1993 में, उसके अंडर कितनी कमिटीज बनाई गई थी? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है और इसमें ऑप्शन आपको मिलेगा दो हज़ार दस, सॉरी, ऑप्शन आपको मिलेगा 10 कमेटी, 8 कमेटी, 6 कमेटी और 4 कमेटी। कितनी कमिटीज यहां पर बनाई गई थी? 10, 8, 6 और 4। जैसे ही आपके पास एक क्वेश्चन आता है कि यहाँ पर कितनी कमेटी बनाई गई थी, तो क्वेश्चन बहुत थोड़ा सा टफ लेवल का क्वेश्चन है और आपको यहाँ से बताना है। जैसे कि अगर मैं आपको क्वेश्चन भी ध्यान से पढ़िएगा इसका आंसर देने से पहले, जैसे दीपिका पाटीदार ये बता रहे हैं क्या आंसर हो सकता है, Varsha Singh good evening, Anuj good evening, Abhishek Goswami, जल्दी बताइए आंसर क्या होगा इसका कि 1993 का जो पंचायती राज एक्ट आया था उसके थ्रू कितनी कमिटीज मध्य प्रदेश में हमें दिखाई देती है कि ग्राम जो पंचायती राज लेवल पे आपको या ग्राम पंचायत लेवल पे कितनी कमिटीज बनाई जाएगी। बहुत जनरलाइज सा क्वेश्चन है, बिल्कुल बताएं, कोशिश करिए यहाँ से। तो इसमें आप एक चीज़ देखिए कि मध्य प्रदेश में इस एक्ट में, अब देखो Varsha Singh A, law solution A, Vivek Sharma A, सभी लोग इसमें आंसर अब ए बता रहे हैं धीरे धीरे। तो दो चीज़ इसमें याद रखिएगा, मैंने क्वेश्चन क्या पूछा उसमें थोड़ा सा याद रखिएगा कि 1993 में जब एक्ट आया था, तो 1993 में जब एक्ट आया था तो हमें यहाँ पर बेसिकली कितनी कमिटीज दिखाई देती है, हमें 8 कमेटी दिखाई देती है कि 8 कमेटी बनाई गई थी। उसके बाद ग्राम स्वराज अधिनियम 2004 जब अमेंड हुआ था तो इसमें एक ग्राम निर्माण कमेटी और ग्राम विकास कमेटी, दो नई कमेटी भी ऐड की गई थी। तो अब लेकिन फिर ये बाकी की 8 कमेटी को हटाया गया और अब 2 कमेटी बनती है सिर्फ। लेकिन हमने पूछा है 1993 का, और 1993 में कितनी थी? ग्राम विकास समिति हुआ करती थी, कृषि समिति होती थी, इंफ्रास्ट्रक्चर कमेटी होती थी, एजुकेशन कमेटी होती थी, आपकी पब्लिक प्रॉपर्टी कमेटी होती थी, ये सारी कमिटीज होती थी। तो ऐसे करके इसका आंसर क्या जाएगा, 8 इसका आंसर जाएगा, इसका आंसर 10 नहीं होगा।
2004 में इसमें क्या हुआ है, अमेंडमेंट हुआ है। 2004 के बाद अब सिर्फ दो कमेटी बनी है, ग्राम निर्माण समिति और ग्राम विकास कमेटी। दो कमेटी आपको यहाँ से दिखाई देती है। और जैसे कि यहाँ पर एक वो चीज़ और आई है ग्राम सभा के बारे में, तो आप सभी को पता है कि ग्राम सभा में वो सभी लोग आते हैं जिनकी उम्र 18 साल से ऊपर है, वो सभी लोग ग्राम सभा में आएंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा 8, ठीक, तो याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट आगे चलते हैं, Whose responsibility is to implement integrated rural development program? यह किसकी जिम्मेदारी है कि वो इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम को इनैक्ट करेगा। जैसे कि आप देखते हो कि पंचायती राज लेवल पे आपको तीन बॉडीज दिखती है। सबसे बेसिक लेवल पे आपको ग्राम सभा दिखेगी जो एक कंपोनेंट है, और बेसिक लेवल पे आपको दिखेगा ग्राम पंचायत, इंटरमीडिएट लेवल पे जनपद पंचायत और एपेक्स लेवल पे आपको जिला पंचायत। तो तीन टायर हमको सिस्टम दिखता है यहाँ से। तो इस थ्री टायर सिस्टम में, और उसने ग्राम सभा भी दिया है कि इस थ्री टायर सिस्टम में एक इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम है जिसको इंडियन गवर्नमेंट ने 1978 में स्टार्ट किया था, जिसको हम लोग आईआरडीपी के नाम से भी कहते हैं। और इस I R, IRDP का मेन कंसेप्ट क्या है कि जो बीपीएल है, बिलो पावर्टी लाइन के नीचे जो लोग हैं उनको अपलिफ्ट करना है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाना है, तो उसके लिए आईआरडीपी आया था। तो इस आईआरडीपी को कौन इंप्लीमेंट करता है? Raunak Gunjal, Halima, Anand classes, law solution है ना, फिर दीपिका पाटीदार। तो लॉ सॉल्यूशन ये बता रहा है, बाकी सभी लोग इसका आंसर सी बता रहे हो, बिल्कुल करेक्ट है इसका आंसर। इसका आंसर हमें क्या दिखाई देगा, सी दिखाई देगा, तो ये भी यहाँ से याद रखिएगा। और जैसे ही आप लोग देख रहे हो कि दो तीन चीजें और हैं यहाँ पे, ग्राम पंचायत, ग्राम सभा और जिला पंचायत, है ना। अब जब हम देखते हैं ग्राम सभा क्या है, तो मैंने अभी आपको बताया था कि गाँव के वो सभी लोग जिनकी उम्र 18 साल हो चुकी है वो इलेक्टोरल रोल में रजिस्टर्ड है, उनसे मिलकर ग्राम सभा बनती है। और इस ग्राम सभा को जो मीटिंग होती है उसको प्रिसाइड करता है कौन, आपका सरपंच। और अगर सरपंच एब्सेंट होगा तो प्रिसाइड करेगा कौन, जो आपका उप सरपंच, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि इंटरमीडिएट लेवल पे जनपद पंचायत होता है और फिर जिला पंचायत हमको दिखाई देती है। तो ये तीन चीज़ें, और यहाँ पर जो इसका इंप्लीमेंटिंग ऑफिसर होगा बीडीओ भी कहा जाता है इसको, तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा। आईडीपी को इंप्लीमेंट कौन कर रहा है, जनपद पंचायत इंप्लीमेंट करता है। फिर एक और आपको यहाँ से एक्ट आया, Madhya Pradesh Gram Panchayat regulation of sale of meat and preserves rule came into force. थोड़ा सा आज आप देख रहे होगे कि हम लोगों ने पंचायती राज को थोड़ा फोकस कर दिया पॉलिटी में। मैंने सोचा कि थोड़ा सा अरेंज्ड मैनर में और चलते हैं, कभी पंचायती राज पे फोकस करेंगे, कभी सीएम ही सीएम पे फोकस करेंगे, कभी गवर्नर पे ही। तो आज हम लोगों ने थोड़ा सा पंचायती राज के ऊपर फोकस किया है। तो बताइएगा यहाँ पे कि क्या कब आया था Madhya Pradesh Gram Panchayat regulation of sale of meat and preserves rule came into effect. MPPSC कभी कभी ऐसे एक्ट पूछ देती है बीच बीच में क्वेश्चन पेपर को टफ बनाने के लिए, तो जल्दी बताइएगा कि क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ से दिख रही है, क्या इसका आंसर हो सकता है। 1986, 1989, 1994 और 1998, ये एक्ट कौन से ईयर में इफेक्ट में आया था, जल्दी बता दीजिए इसका आंसर।
क्या हुआ, क्वेश्चन टफ है इसलिए अब स्थिति गंभीर हो गई, और क्वेश्चन वाकई टफ है, इसको ज़्यादा लोग पढ़ते नहीं हैं, है ना। अमृता रायकवार जी बता रही है कि ऑप्शन ए हो सकता है 1986, लेकिन अमृता जी थोड़ा सा हम इसमें कंसेप्ट लगाएंगे तो हमको एक और नैना शिवर है 1998 बता रहे हैं। तो अगर आप इसमें एक कंसेप्ट लगाओगे 1986 कैसे हो जाएगा, मध्य प्रदेश में तो पंचायती राज 1993 के बाद आया है ना, तो हम कुछ ऑप्शंस को तो एलिमिनेट कर देंगे, 86 और 89 तो अपने आप एलिमिनेट हो जाएगा। क्वेश्चन पेपर में सॉल्यूशन करते टाइम इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि कौन सा हम एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, ओझा जी अभी आएगा इसलिए तो ये ऐसे क्वेश्चंस डाले हैं कि आपको थोड़ी सी हेल्प मिल जाएगी, आपके पास नए फैक्ट्स ऐड हो जाएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। तो आप देखो इस क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का तरीका, 1993 में हमारे यहाँ पंचायती राज एक्ट आया, ये दोनों तो आंसर बिल्कुल नहीं होंगे 86 और 89। अब हमारे पास बचा 94 और 98, तो इसका आंसर बेसिकली क्या होगा, इसका आंसर अब देखो तुक्का लगने की प्रोबेबिलिटी 50-50 हो गई, तो अब अगर हमको नहीं भी बन रहा था तो हमारे पास सिर्फ दो चॉइस बची है, है ना। तो और इसका आंसर क्या होगा, मैक्सिमम लोग सही आंसर दे रहे हैं कमेंट सेक्शन में, इसका आंसर जाएगा 1998। तो मध्य प्रदेश में regulation of sale of meat and preserve जो ग्राम पंचायत एक्ट है ये 1998 में आया था। रहेगी बात यार, दीपिका पाटिकार 1998 सही है, अमृता रायकवार ओके, ठीक है, आ रहा है इतना समझ में। आगे चलते हैं। Three tier Panchayati Raj system in India was recommended by, India में थ्री टायर पंचायती राज सिस्टम किसने इनैक्ट किया था या कौन सी कमेटी के बेसिस पे आया था? तो यहाँ पर आपको कुछ कमिटीज दिखाई है यहाँ पर मैंने, जैसे बलवंत राव मेहता कमेटी, राय Balwant Rai Mehta committee, L M Singhvi committee, G V K Rao committee और अशोक मेहता कमेटी। तो ये कुछ कमिटीज है। तो इसमें से आप ये बताइए कि वो कौन सी कमेटी है जिसके बेसिस पे थ्री टायर पंचायती राज सिस्टम आया है। लेकिन उसके अलावा मैं आपको कुछ एडिशनल फैक्ट्स यहाँ से बता देता हूँ कि आपकी तैयारी थोड़ी सी और आपका रिवीजन के काम आ जाएगा। तो आपको जैसे यहाँ पे दिखता है कि हमारे पास एक कमेटी है, कौन सी, बलवंत राय मेहता कमेटी जो 1957 में बनी। फिर हमारे पास एक और कमेटी है एल एम सिंघवी कमेटी जो 1986 में बनी। फिर हमारे पास एक और कमेटी है जीवी के राव कमेटी जो 1985 में बनी। और फिर हमारे पास एक और कमेटी है अशोक मेहता कमेटी जो 1977 में बनी हुई है। अब हमें उसको ये बताना है कि इन सभी में से हमारा करेक्ट आंसर क्या है। हमारे पास ईयर भी आ गया और सभी लोग जिस स्पीड से आंसर दे रहे हैं, मतलब इजी क्वेश्चन था और हमसे बनना चाहिए था। अंकिता से लेकर अक्षिता से लेकर वर्षा, चित्रांश, सभी लोग इसका आंसर बलवंत राव मेहता, बलवंत राय मेहता दे रहे हैं। अब बलवंत राय मेहता बिल्कुल आपका आंसर क्या हो गया, आंसर हो गया आपका करेक्ट कि आंसर बलवंत राय मेहता है। लेकिन फिर एल एम सिंघवी भी तो ऑप्शन में है। तो एल एम सिंघवी कमीशन ने क्या बोला था, एल एम सिंघवी कमीशन ने बोला था कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज ज्यादा से ज्यादा प्रोवाइड करिए और कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस की मांग की थी इसके लिए, पंचायती राज के लिए। और आप देखते हो कि 1986 में एल एम सिंघवी कमेटी आई थी और 1992 में पंचायती राज एक्ट आ गया था और मध्य प्रदेश में इंप्लीमेंट भी हो गया था 1993 में। तो इसलिए हम यहां से देखते हैं कि एल एम सिंघवी कमेटी ने क्या बोला, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस की बात की, बलवंत राय मेहता ने थ्री टायर की बात की। फिर आपका अशोक मेहता कमेटी थी, अशोक मेहता कमेटी ने टू टायर पंचायती राज स्टेटस की बात की थी। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो कुछ कमिटीज और है जो आपको याद रखना चाहिए, कभी प्रीलिम से पूछ ले किससे रिलेटेड है, तो एक कमेटी बनी थी थुंगन कमेटी, एक कमेटी आपको बनी थी खर्रा कमेटी। खर्रा कमेटी बनी थी कब? 1990 में। तो इसको भी थोड़ा सा यहां से याद रखिएगा कि थुंगन कमेटी और जो आपकी खर्रा कमेटी है, ये जो इंपॉर्टेंट कमिटीज है जो हमको यहां से दिखाई दे रही है। कौन कौन सी? थुंगन, खर्रा, बलवंत राय मेहता, एल एम सिंघवी, जीवी के राव और Ashok Mehta. Balwant Rai three tier, L M Singhvi constitutional, constitutional status, Ashok Mehta आपके टू टायर पंचायती राज सिस्टम। और जो जीवी के राव कमेटी ने बोला था कि जो प्लानिंग होती है पंचायती राज लेवल पे उसको डिस्ट्रिक्ट लेवल पे प्लानिंग अथॉरिटी बना देना चाहिए ताकि प्लानिंग और सिस्टमेटिक वे में हो। तो ये आपके जीवी के राव जी ने कहा था, तो इस फैक्ट को भी थोड़ा सा याद रखिएगा। रहेगी इतनी बातें याद। फिर नेक्स्ट आगे चलते हैं, अगला question, Gram Swaraj system started by MP government in which year? Madhya Pradesh सरकार ने ग्राम स्वराज सिस्टम को कौन से ईयर में लेके आए थे? जैसे कि आप यहां से देखोगे तो आपको बता दूं कि हमारे यहां इसको पहले पंचायती राज सिस्टम कहा जाता था, अब उसको ग्राम स्वराज सिस्टम भी कहते हैं। तो ये जो चीज है ग्राम स्वराज सिस्टम एमपी गवर्नमेंट ने कौन से ईयर में लेके आए थे? ऑप्शन है 2001, 2003, 1998, 2005। बेसिकली ग्राम स्वराज का कंसेप्ट ये था कि ज्यादा से ज्यादा हमें क्या करना है, डिसेंट्रलाइजेशन को प्रमोट करना है। रामकृष्ण भोरगे जी बोल रहे हैं good evening, good evening. Chitransh ji बोल रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस 26 जनवरी 2001, शिवम बागरी 2001, रघुवंशी 2001, है ना, सिसोदिया 2001। तो मैक्सिमम लोग इसका आंसर 2001 बता रहे हैं। बिल्कुल इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपको क्या दिखाई देगा, 2001 दिखाई देगा। पहले इसमें क्या हुआ था, पंचायती राज अधिनियम संशोधन किया गया था 1993 का, और फिर पंचायती राज की जगह इसको ग्राम स्वराज सिस्टम भी कहा जाने लगा। तो इस फैक्ट को भी थोड़ा सा यहाँ से याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट यहाँ से चल रहे हैं, which statement is incorrect regarding Bhagwat Dayal Sharma ji. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेवल चेंज किया अपन ने, पंचायती राज से हट गए, है ना। रौनक गुंजाल बोल रहे हैं क्वेश्चंस बहुत मस्त आ रहे हैं, डेटा इनरीच हो रहा है। आकांक्षा तिवारी बोल रही है ग्राम स्वराज ने महात्मा गांधी जी ने दिया था, बिल्कुल दिया था, बिल्कुल मान रहे हैं, लेकिन हम लोगों ने ग्राम स्वराज जो कंसेप्ट है 2001 में लेके आए थे और क्वेश्चंस बढ़िया है तो अच्छी बात है, और कोशिश करेंगे कि और अच्छे क्वेश्चंस आए। Which statement incorrect Bhagwat Dayal Sharma, pattern change किया। पहला, he was the he was the chief minister of Haryana. दूसरा, he was the governor of Orissa, कि वह हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे, वह उड़ीसा के गवर्नर रहे। He was the governor of Madhya Pradesh, वह मध्य प्रदेश के गवर्नर रहे, और he was the governor of Kerala. तो इसमें से कौन सा इनकरेक्ट है? जब भी आप इस टाइप के क्वेश्चन पढ़ो तो याद रखना है, आपको ये देखना है कि इसमें से कौन सा इनकरेक्ट है। जैसे रामकृष्ण जी बोल रहे हैं सर जी आपका नाम क्या है, मेरा नाम है सौरभ, है ना, सौरभ यादव। चलिए which statement incorrect, तो यहाँ से याद रखिएगा he was. तो अब देखो पहला स्टेटमेंट देखो, he was the chief minister of MP, बिल्कुल हम इसको सही मानते हैं क्योंकि हरियाणा के पहले चीफ मिनिस्टर कौन थे, यही थे। तो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर भी बने ये आपके कहाँ के, हरियाणा के। क्योंकि आप देखो कि जो भगवत दयाल शर्मा जी है इनका बर्थ भी कहाँ हुआ था, इनका बर्थ भी हुआ था कहाँ पर, हरियाणा में, और हरियाणा के पहले सीएम बने। दूसरा, he was the governor of Orissa, बिल्कुल सही बात है, उड़ीसा के गवर्नर भी थे। तीसरा, he was the governor of Madhya Pradesh, बिल्कुल सही बात है, मध्य प्रदेश के गवर्नर ही बने। और चौथा, he was the governor of Kerala, ये गलत बात है, केरल के कभी गवर्नर नहीं रहे। तो स्टार्टिंग के तीन सही हैं। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर आपको डी दिखाई देगा। भगवत दयाल शर्मा जी को याद रखिएगा थोड़ा सा। भगवत दयाल शर्मा का जन्म कहाँ हुआ, हरियाणा में हुआ। हरियाणा के पहले सीएम बने, पहले गवर्नर बने उड़ीसा के, मध्य प्रदेश के भी गवर्नर रहे हैं, लेकिन केरल के गवर्नर नहीं रहे। तो वहां दिमाग लगाना ही नहीं है, स्टार्टिंग के तीन पॉइंट याद कर लो, आपके तीन पॉइंट्स और एड ऑन हो गए और रिवीजन भी हो गया, ठीक। चलिए फिर जैसे आगे चल रहे हैं, former governor of MP Bhagwat Dayal Sharma born in which state, है ना। फिर वही क्वेश्चन जिसका आंसर मैं ऑलरेडी आपको दे के आ रहा हूँ। और MPPSC ने एक बार आपको याद होगा, एक बार क्वेश्चन पूछा था कि पन्ना क्यों फेमस है, तो हमने बोला था डायमंड के लिए, और उसके बाद चार क्वेश्चन बाद दिया कि डायमंड कहाँ मिलता है, तो आंसर आया पन्ना। तो वैसे ही इस टाइप का क्वेश्चन है कि भगवत दयाल शर्मा का जन्म मध्य कौन से स्टेट में हुआ है, केरल, कर्नाटक, हरियाणा, कश्मीर। केरल, कर्नाटक, हरियाणा, कश्मीर। और मैक्सिमम ज़्यादा यहाँ समय वेस्ट नहीं करेंगे और सीधा आंसर है क्या, हरियाणा। और आगे बढ़ते अभी हम लोगों ने इनके बारे में बात कर चुके हैं। Next question, who is the present panchayat and rural development minister in Madhya Pradesh, year कौन सा, 2023। बहुत सिंपल सी बात है कि उसने पूछा है कि मध्य प्रदेश में एट प्रेजेंट पंचायती राज मिनिस्टर कौन है, बताइएगा। ऑप्शन में है महेंद्र सिंह सिसोदिया, ऑप्शन में है प्रेम सिंह पटेल, ऑप्शन में अरविंद भदौरिया जी और ऑप्शन में है प्रभुराम चौधरी जी। अब आपके पास यहाँ पे चार नाम है, इन चारों में से मध्य प्रदेश के पंचायती राज मिनिस्टर एट प्रेजेंट कौन है? महेंद्र सिंह सिसोदिया, प्रेम सिंह पटेल, अरविंद भदौरिया, प्रभुराम चौधरी। और मैं ऐसा मानता हूं कि कमेंट सेक्शन में अभी तक तो लाइन लग जानी चाहिए थी कमेंट्स की, क्योंकि इतना आसान क्वेश्चन है, आए दिन आप लोग सुनते हो इसका नाम कि ये व्यक्ति है, ये व्यक्ति है, ये आपके मध्य प्रदेश के पंचायती राज मिनिस्टर है। जल्दी बताइए। आनंद पाटीदार, सौरभ शर्मा, हलीमा पठान, प्रीति तिवारी, है ना, भोरगे, सभी लोग इसका आंसर बिल्कुल सही बता रहे हैं। और इसका आंसर है महेंद्र सिंह सिसोदिया जी। और थोड़ा सा यहाँ से याद रखिएगा कि जो आपके महेंद्र सिंह सिसोदिया है ये मध्य प्रदेश के गुना डिस्ट्रिक्ट से आते हैं और गुना डिस्ट्रिक्ट में एक जगह पड़ती है बमोरी। कौन सी जगह पड़ती है? बमोरी। तो ये बमोरी लोकसभा सीट जो है या बमोरी लेजिस्लेटिव असेंबली है उसको रिप्रेजेंट करते हैं महेंद्र सिंह सिसोदिया। तो याद रखिएगा पहले कांग्रेस में थे, अब बीजेपी में आ गए हैं। तो याद रखिएगा महेंद्र सिंह सिसोदिया मध्य प्रदेश के गुना डिस्ट्रिक्ट के बमोरी से आते हैं और यहाँ पे बमोरी को रिप्रेजेंट करते हैं। और एक और चीज़ है कि अभी एट प्रेजेंट में मध्य प्रदेश के पंचायती राज मिनिस्टर है। ठीक रहेगी बात यार। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
MP PESA rule introduced in which year? Madhya Pradesh PESA rule कौन से ईयर में आया है? एक्ट की बात नहीं कर रहा हूं, रूल की बात कर रहा हूं, है ना। Madhya Pradesh PESA rule introduced in which year? 2019, 2014, 2017 और 2022। अब जब तक आप लोग इसका आंसर दे रहे हैं, मैं कुछ पेसा एक्ट के बारे में आपको बताता हूं, शायद जिनको नहीं पता हो, क्योंकि कई लोग इसमें यही कंफ्यूज रहते हैं कि पेसा एक्ट है क्या। 1994 में दिलीप सिंह भूरिया कमेटी की रिकमेंडेशन पे, 1994 में दिलीप सिंह भूरिया कमेटी बनी, उसकी रिकमेंडेशन आई और उसकी रिकमेंडेशन के बेसिस पे पंचायत पेसा एक्ट को इम्प्लीमेंट किया गया और इस पेसा एक्ट को मध्य प्रदेश में भी इनैक्ट किया गया। पेसा एक्ट के तहत अगर आप देखोगे तो जो ग्राम सभा है उसको ये पावर मिल जाती है कि बिना ग्राम सभा की परमिशन के पंचायत को जितना भी पैसा दिया गया है वो पैसा खर्च नहीं कर सकती। दूसरी बात है कि इसमें एक और ग्राम सभा को पावर है कि जितने भी लाइसेंसधारी मनी लैंडर्स है सिर्फ वही यहाँ पर क्या दे सकते हैं, लोन दे सकते हैं ट्राइबल इलाकों में, और अगर वो ज़्यादा ब्याज लेते हैं तो उनके ऊपर कार्रवाई हो सकती है। अगर कहीं पेसा एक्ट लगा हुआ है किसी शेड्यूल एरिया ट्राइबल एरिया में और वहाँ पर अगर पेसा एक्ट लगा हुआ है तो वहाँ पर अगर कोई बाहरी व्यक्ति आता है या कोई व्यक्ति बाहर जाता है तो उसको उसकी जानकारी ग्राम सभा को देना पड़ेगा। उसी के अलावा यहाँ पर एक और चीज़ बोली गई कि छोटे मोटे मामलों के निपटान हेतु यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो एक समिति बनाई जाएगी जो इन मामलों का निपटान करेगी, जो आपके निवारण समिति के नाम से कही जाएगी। एक तो ये चीज़ है। दूसरी बात है कि किसी भी गांव में नई भांग की दुकान और शराब की दुकान नहीं खोली जाएगी जब तक ग्राम सभा परमिशन नहीं देगी जहां पर पेसा एक्ट लगा हुआ है। तीसरी बात यहाँ पर है जो फॉरेस्ट प्रोड्यूसेस है जिसमें तेंदू पत्ता वगैरह होते हैं उसके रेट जो है कौन, ग्राम सभा ही डिसाइड करेगी। तो ये इतनी चीज़ें आपको ग्राम सभा के बारे में, ये इसके बारे में, पेसा एक्ट के बारे में पता होना चाहिए कि पेसा एक्ट ग्राम सभा को इतना पावरफुल बना देता है कहाँ, ट्राइबल एरियाज में। तो रहेगी इतनी चीज़ें याद, तो इसको भी यहाँ से याद रखिएगा। तो ये आपका ईयर कौन सा आ गया, 2022। सभी लोग इसका आंसर लालपुर शहडोल वगैरह दे रहे हैं, सभी लोगों का आंसर सही है। आकांक्षा तिवारी जी का भी आंसर सही है। आपको पेसा एक्ट समझ में आ गया, जिनको नहीं पता था कि पेसा एक्ट में क्या-क्या पावर मिल जाती है, अब समझ में भी आया होगा कि पेसा एक्ट का इतना इंपॉर्टेंस क्यों माना गया कि आप देखो ना ग्राम सभा को कितना पावरफुल बना दिया गया यहाँ पर। फिर नेक्स्ट यहाँ से आ रहे हैं, who among the following chief minister born in Madhya Pradesh, इसमें से कौन सा चीफ मिनिस्टर मध्य प्रदेश में पैदा हुआ? Who among the following chief minister born in Madhya Pradesh, इनमें से कौन से मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश में पैदा हुए हैं, है ना। तो <clears throat> क्या नोटा पैदा हुआ था मध्य प्रदेश में? क्या उमा भारती जी पैदा हुई थी, या श्री बाबूलाल गौर जी पैदा हुए थे, या श्री कम-, कमलनाथ जी पैदा हुए? बताइए इनमें से कौन सा मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश में पैदा हुआ, या which chief minister of MP born in Madhya Pradesh. Raunak Gunjal बोल रहे हैं नोटा, मतलब उनका ऐसा कहना है कि ये तीनों मुख्यमंत्री जो आपके ऊपर दिए हुए हैं ये सब कहाँ पैदा हुए हैं, ये आपके उत्तर प्रदेश में या कहीं और स्टेट में पैदा हुए हैं, मध्य प्रदेश में नहीं। सौरभ शर्मा आनंद क्लासेस कोई नहीं। आशी सांखला जी कह रहे हैं कमलनाथ, चित्रांश दुबे बोल रहे हैं उमा भारती, गुंजाल साहब बोल रहे हैं सी, है ना, मृणालिनी बोल रही है सी। अगर आप यहाँ से देखोगे तो कमलनाथ जी जो है इनका जन्म हुआ था कानपुर में, उत्तर प्रदेश में पैदा हुए थे। बाबूलाल गौर अगर इनकी बात करें तो ये भी कानपुर उत्तर प्रदेश में पैदा हुए थे। उमा भारती जी इनका जन्म हुआ था कहाँ पर, टीकमगढ़ में, तो ये भी चीज़ याद रखना। और टीकमगढ़ मध्य प्रदेश में ही आता है, आप सभी को पता है। और नोटा तो फिर है ही नहीं, तो यहाँ से हमको याद रखना है इसका आंसर क्या जाएगा, इसका आंसर जाएगा उमा भारती, मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री, जो कहाँ से आती है, टीकमगढ़ से आती है, तो याद रखिएगा। और जब भारत में जल शक्ति मंत्रालय बना था तो जल शक्ति मंत्रालय आप उसको देखते सकते हो कि मोदी कैबिनेट ने, जो पहला मोदी कैबिनेट था, तो स्वच्छ गंगा मिशन की भी मंत्री रही थी आपकी उमा भारती जी, तो ये भी थोड़ा सा याद रखिएगा। उमा भारती मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री, टीकमगढ़ में बर्थ हुआ है। कमलनाथ का बर्थ जो है कहाँ हुआ है, उत्तर प्रदेश में। बाबूलाल गौर जी का जन्म भी उत्तर प्रदेश में हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, सी होगा। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following pair is incorrectly match, इनमें से कौन सा जो पेयर है वो इनकरेक्टली मैच है, बताइएगा। Which of the following pair is incorrectly match, बहुत सिंपल सा है। आकांक्षा तिवारी बोल रही है 2003 में सीएम बनी, बिल्कुल, और अभी शराबबंदी के बिल्कुल पक्ष में है कि शराब को बंद कर देना चाहिए। जल्दी, which of the following pair is incorrectly match, इनमें से कौन सा इनकरेक्टली मैच्ड है। अब मैं इसका ऑप्शन नहीं बताऊंगा, आपको खुद सोचना है और आंसर जल्दी दीजिएगा। Narmadapuram division, Betul Harda, Gwalior division, Guna, Ashoknagar, Datia, Jabalpur division, Balaghat, Mandla, Chhindwara, Ujjain division, Ratlam, Dhar, Dewas. क्या हो सकता है इसका आंसर? कन्नौज, आस्था, यादव, जाटव, है ना, सभी लोग इसका आंसर डी बता रहे हैं। डी धार इंदौर में है, रक्षिता माली बता रहे हैं डी, मतलब पकड़ लिया आपने, नहीं फंस पाए मेरी ट्रिक में, है ना। बहुत दुख होता है जब ट्रिक में नहीं फंस पाते हो, गलत आंसर नहीं देते, सबने सही आंसर दे दिया, अच्छी बात है। तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा डी। तो ये चीज़ याद रखिएगा कि जो आपका धार है वो कौन से डिवीज़न में आता है, धार इंदौर डिवीज़न में आता है, तो याद रखिएगा। <clears throat> चलिए रहेगी बातें याद, तो ये भी चीज़ हमको यहाँ से याद रखना है, धार नहीं आता, धार इंदौर डिवीज़न में आता है, बाकी सारे सही हैं जो आपको दिख रहा है। नर्मदापुरम डिवीज़न में आएगा बैतूल, हरदा, नर्मदापुरम। ग्वालियर डिवीज़न में आपका आएगा गुना, अशोकनगर, दतिया, ग्वालियर, शिवपुरी। जबलपुर डिवीज़न में आपको आठ जिले दिखाई देते हैं जिसमें बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, छिंदवाड़ा, ये सभी। उज्जैन डिवीज़न में धार को छोड़ के पूरा नीमच, मंदसौर, रतलाम, शाजापुर, है ना, ये वाले जो जिले हैं धार इंदौर डिवीज़न में आएगा, तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, which state has become the first state to enforce a right to recall in local body, है ना, जल्दी बताइए। आनंद पाटीदार बोल रहे हैं सर आपने कल ही क्लास में बताया था, क्या बात है, क्लास याद रख रहे हो, अच्छी बात है। Which state has become the first state to enforce a right to recall in local bodies?
राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। एक ऐसा क्वेश्चन जिसको एग्जाम में गलत करके आना मतलब अपने हाथ से अपना सिलेक्शन रोकने वाला क्वेश्चन है ना। Rajasthan, Gujarat, Madhya Pradesh, Maharashtra. Right to recall मतलब आपको अगर कोई व्यक्ति पसंद नहीं आ रहा है, पार्षद पसंद नहीं आ रहा है, आपको कोई वहाँ पे आपने जो जनपद पंचायत सदस्य चुना है, अध्यक्ष चुना है, कोई भी चुना है, आपको पसंद नहीं आ रहा, आप उसको रिकॉल कर सकते हो, भैया वापस आ जाओ, तुमसे काम नहीं हो रहा। तो ये जो है मध्य प्रदेश एकमात्र या पहला ऐसा स्टेट बना जिसने राइट टू रिकॉल का यूज़ किया या राइट टू रिकॉल को इम्प्लीमेंट किया। और ये सबसे पहले पल्लविका पटेल जी को हटाया गया था। किसको? पल्लविका पटेल जी को, जो मध्य प्रदेश के शहडोल डिस्ट्रिक्ट से आती है। तो ये भी चीज़ यहाँ से थोड़ा सा याद रखिएगा, right to recall Shahdol district में पहली बार इसको यूज़ भी किया गया, पल्लविका पटेल जी को हटाया गया था, मध्य प्रदेश पहला स्टेट ऐसा बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bhimrao Ambedkar institute of telecom and training is located in which district? ये उसका फोटो भी है। बहुत आसान क्वेश्चन कि Bhimrao Ambedkar institute of telecom and training is in which district? Indore, Calcutta, Nagpur, Jabalpur. बताइए। लॉ सॉल्यूशन बोल रहे हैं sir why women are less in politics, इसलिए क्योंकि एक तो लिटरेसी रेट कम है, दूसरी बात है अपने पॉलिटिकल राइट्स के बारे में अवेयरनेस ना होना, दूसरी बात एक और आप देखोगे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, फिर मेल डोमिनेंस है सोसाइटी में, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन अब धीरे धीरे हम लोग देख रहे हैं पंचायती राज में रिजर्वेशन 33% और 50% भी कर दिया गया है और लोकसभा में बिल आ ही चुका है, तो बढ़ जाएंगे, टेंशन मत लो आप, है ना। आस्था इंगले बता रहे हैं डी डी डी, है ना, बताइए। Deepika Patidar D, Akanksha Tiwari C, Priyanka Yadav D. और इसका करेक्ट आंसर अगर आप देखोगे तो इसका करेक्ट आंसर है जबलपुर। इसके दो तीन फैक्ट याद रख लेना। आपने एक नाम सुना होगा बीएसएनएल, भारत संचार निगम लिमिटेड। बीएसएनएल की ट्रेनिंग होती है यहाँ पर। किसकी ट्रेनिंग होती है? बीएसएनएल की ट्रेनिंग होती है, जो ऑफिसर्स वगैरह होते हैं कहाँ पर? आपके Bhimrao Ambedkar institute of telecom and training में। और इसके बारे में अब जब हम बीएसएनएल की बात कर रहे हैं तो बीएसएनएल क्या है? बीएसएनएल एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है जो कब बनी थी? बीएसएनएल बनी थी सितंबर 2000 में। कभी आपसे वो यूनिट 9 है ना आईसीटी वाली, वहां पूछ ले कभी कि बीएसएनएल भारत संचार निगम लिमिटेड कौन से ईयर में बना, तो याद रखिएगा भारत संचार निगम लिमिटेड कब बना? साल 2000 में बीएसएनएल का फॉर्मेशन या एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। और ये doctor Bhimrao Ambedkar institute of telecom training is located in which district, तो इसका आंसर है जबलपुर। अब कभी भी आपसे क्वेश्चन आएगा तो आपको इस बिल्डिंग को याद आ जानी चाहिए कि ये बिल्डिंग हमने देखी थी। ठीक है, चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which governor of MP was from Kashmir? Madhya Pradesh के वह कौन से राज्यपाल है जो कश्मीर से आते हैं? कितना प्यारा क्वेश्चन है। कुंवर महमूद अली खां, मोहम्मद शफी कुरैशी, जस्टिस जीपी सिंह, सत्यनारायण सिन्हा। बिल्कुल मध्य प्रदेश पीएससी के पैटर्न में। आकांक्षा तिवारी जी बोल रही है नागपुर में हवाई अड्डा है शायद। बिल्कुल भीमराव अंबेडकर जो एयरपोर्ट है वो नागपुर में आएगा आपका, है ना। तो एयरपोर्ट नागपुर में है लेकिन ट्रेनिंग सेंटर यहाँ पर है, है ना, क्योंकि नागपुर में अंबेडकर जी ने क्या है, दीक्षा भूमि कहा जाता है नागपुर को अंबेडकर जी की। बताइए which governor of MP was from Kashmir? Kunwar Mahmood Ali Khan, Mohammad Shafi Qureshi, justice GP Singh, Satyanarayan Sinha. बिल्कुल मध्य प्रदेश पीएससी का जो पैटर्न है बताइएगा। नीलेश पंचवरिया जी, सर आज के टेस्ट का डिस्कशन नहीं हुआ, आज के टेस्ट का डिस्कशन कल तक अपलोड हो जाएगा, जो हिस्ट्री की फैकल्टी है वो करवा के डाल देंगे आपके। नैना शिवरे, Mohammad Shafi Qureshi, Saurabh Sharma B, Deepika Patidar B, Halima Pathan B, Ramakrishna B, A नहीं है क्या? मोहम्मद कुंवर, दोनों नाम तो एक जैसे है। मोनू ठाकुर बोल रहे हैं डी, सत्यनारायण सिन्हा है ना, प्रियंका यादव बी, ठीक है, मान मान लेता हूँ तुम्हारी बात कि मोहम्मद शफ़ी कुरैशी ही इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि मोहम्मद शफ़ी कुरैशी जी का जन्म जो हुआ था वो जम्मू कश्मीर में हुआ था, तो अपने आप में थोड़ा सा यूनिक फैक्ट है कि मध्य प्रदेश का कौन सा गवर्नर जम्मू कश्मीर से आते हैं, तो मोहम्मद शफ़ी कुरैशी जी आते हैं। और उसके अलावा आप देखोगे कुंवर महमूद अली खां, अगर इनमें कभी का पूछ ले तो ये इनका बर्थ कहाँ हुआ था, आपने नाम सुना होगा मेरठ, और मेरठ कहाँ पड़ता है? मेरठ यूपी में पड़ता है। तो आपके कुंवर महमूद अली खां मेरठ उत्तर प्रदेश के थे, मोहम्मद शफ़ी कुरैशी जी आपके कहाँ के थे? कश्मीर के थे। और एक और आपको दिख रहा है जस्टिस जीपी सिंह, तो जस्टिस जीपी सिंह आपको कहाँ के दिखते हैं? रीवा के दिखते हैं। और सत्यनारायण सिन्हा जी आपको बिहार के दिखते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर आप क्या देखोगे? इसका करेक्ट आंसर आप देखोगे मोहम्मद शफ़ी कुरैशी। क्या है इसका करेक्ट आंसर? मोहम्मद शफ़ी कुरैशी जी, याद रखिएगा। तो ये आपका यहाँ से कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट चलते हैं, former chief justice of India Ramesh Chandra Lahoti died on which date? अब तुम बोलोगे ऐसा थोड़ी नहीं होता है कि ऐसे डेट पूछने लगे कौन सा व्यक्ति कब उनकी डेथ हुई। डेट ये भी तो देखो कि ईयर कौन सा है, 2022, 2023, पूरे ऑप्शन ऐसे ही है। तो ये तो करंट अफेयर है। और मध्य प्रदेश पीएससी की तो आदत रही है, उसने तो ये भी पूछा है कि अमेरिका ने इस देश को कौन सी डेट को कैपिटल डिक्लेयर किया, उसने ये भी पूछा है कि इस डेट पे क्या हुआ है। तो ये तो बहुत ही करंट है कि जस्टिस रमेश चंद्र लाहोटी जी की जो डेथ हुई है वो किस दिन हुई है। 23 मार्च 2022, 25 मार्च 2022, 23 फरवरी 2022 और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फेब 2023। तो बता दीजिए जल्दी कि आशीष सांखला जी बोल रहे हैं पूछ लेते, बिल्कुल पूछ लेते हैं आशीष जी, इसलिए और इम्पोर्टेंट है ना, बहुत बड़े व्यक्ति है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे, और आप सभी को पता है कि लाहोटी जी का जन्म मध्य प्रदेश के गुना डिस्ट्रिक्ट में हुआ है, तो अपने एमपी के ही रहने वाले हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। तो ये भी याद रखिएगा कि इनका जन्म गुना में हुआ है, मध्य इंडिया के सीजेआई भी रहे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी रहे। तो ये जो लाहोटी जी है इनका डेथ कब हुई? रक्षिता, दीपिका, रामकृष्ण सभी लोग इसका आंसर ए बता रहे हो, इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट है 23 मार्च 2022, है ना। कब हुआ था? 23 मार्च 2022 को इनकी डेथ हुई है लाहोटी जी के। लाहोटी जी का फोटो भी देख लो तो आपको याद रहेगा थोड़ा सा। गुना से आते हैं Ramesh Chandra Lahoti, chief justice of India भी रहे।
<coughs> ठीक, 23 मार्च 2022। बाबा बोलो रमेश चंद्र लाहोटी, 23 मार्च 2022, 23 मार्च 2022। फिर आगे चलते हैं, who among the following was the first acting governor. इनमें से कौन सा मध्य प्रदेश के पहले एक्टिंग गवर्नर रहे हैं, मतलब कार्यवाहक राज्यपाल रहे हैं? Shri Krishna Mohan Seth, N D Ojha, GPS Singh और पीवी दीक्षित। <clears throat> जल्दी बताइएगा कि कौन है इसमें से। सभी लोग इसका आंसर देते आ रहे हैं, पीवी दीक्षित, पीवी दीक्षित, पीवी दीक्षित, बिल्कुल सही बात है। अगर हम इसकी बात करते हैं तो इसका जो आंसर है पीवी दीक्षित है, लेकिन बहुत सभी लोग ऐसे ही क्यों याद कर लेते हो पीवी दीक्षित? कभी उसने पूरा नाम दे दिया तो पुरुषोत्तम विनायक दीक्षित जी। कौन? पुरुषोत्तम विनायक दीक्षित जी, याद रखिएगा। ये जो आपके पुरुषोत्तम विनायक दीक्षित जी है, ये मध्य प्रदेश के पहले एक्टिंग गवर्नर बने। इसी के साथ आप इनको देखोगे कि ये मध्य प्रदेश, ये चीफ जस्टिस भी रहे मध्य प्रदेश के। इसी के बाद आप एक और देखोगे कि शॉर्टेस्ट एक्टिंग गवर्नर भी रहे एमपी के, मात्र छह दिनों तक एक्टिंग गवर्नर रहे, तो शॉर्टेस्ट एक्टिंग गवर्नर भी कौन है आपके? यही है। मध्य प्रदेश के लोकायुक्त भी रहे हैं, तो ये भी फैक्ट यहाँ से हमको याद रखना है। किसके बारे में? पीवी दीक्षित के बारे में, पुरुषोत्तम विनायक दीक्षित, ठीक, पहला फैक्ट। दूसरा फैक्ट क्या है कि मध्य प्रदेश के चीफ जस्टिस भी रहे। तीसरा फैक्ट क्या है, मध्य प्रदेश के पहले एक्टिंग गवर्नर भी रहे। चौथा फैक्ट क्या है, मध्य प्रदेश के सबसे शॉर्टेस्ट एक्टिंग गवर्नर भी रहे छह दिनों के। और एक और फैक्ट क्या है कि मध्य प्रदेश स्टेट के लोकायुक्त भी रहे, तो आपको ये भी यहाँ से याद रखना है। ये आपके कौन आ गए? पीवी दीक्षित। याद रहेंगे आपको पीवी दीक्षित। तो इतने फैक्ट है आपके पीवी दीक्षित के बारे में, मुझे लगता है कि याद हो गए होंगे और आप सभी ने लिख भी लिया होगा, इतनी बार मैंने रिपीट भी कर दिया इसको, याद रखिएगा इसको। फिर नेक्स्ट चले गए तो which river of MP is known as Ganga of tribals. फिर वही जैसा MPPSC का पैटर्न है कि अभी दो क्वेश्चन टफ पूछे, अब एक इजी क्वेश्चन पूछ दिया है ना, कि मध्य प्रदेश में गंगा ऑफ ट्राइबल्स, आदिवासियों की गंगा किसे कहा जाता है? ऑप्शन में है Narmada river, Mahi river, Tapti river, Tawa river. Anand classes बोल रही है तवा, गुंजाल बोल रहा है बी, आनंद क्लासेस तवा। आनंद क्लासेस को पढ़ने की बहुत ज़रूरत है, नाम में तो क्लासेस है लेकिन स्थिति बहुत गंभीर है उसकी, है ना। और कन्नौज बोल रहा है बी, गंगारेकर बी, यादव माही, माही, है ना, मैक्सिमम लोग कन्नौजी माही। सही आंसर है इसका। एक ऐसी रिवर जो कहाँ ट्रैवल करती है, जो वेस्टर्न एरिया ट्रैवल करती है, जो गल्फ ऑफ कैम्बे मतलब खंबात की झाड़ी में जाती है, गल्फ ऑफ कैम्बे को ज्वाइन करती है। फिर एक और चीज़ है, वही रिवर है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है। ये मध्य प्रदेश के धार से ऐसे आती है, इधर गुजरात जाती जाती है और फिर और ऐसे धार से निकलती है, राजस्थान जाएगी और फिर गुजरात जाएगी, राजस्थान के बांसवाड़ा, तो यहाँ से आती है टीओसी, तो टीओसी को दो बार काटती है आपकी कौन, माही रिवर, जिसको मही सागर के नाम से भी हम लोग कहते हैं और इसको हम गंगा ऑफ ट्राइबल्स भी कहते हैं। तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा कि माही रिवर जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, मिंडा विलेज सरदारपुर धार से निकलती है, गंगा ऑफ ट्राइबल्स भी इसको कहा जाता है, बांसवाड़ा में इसके ऊपर डैम बना हुआ है, माही बजाज सागर डैम, तो ये भी चीज़ यहाँ से याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट है, शरद पूर्णिमा का मेला मध्य प्रदेश में कहाँ लगता है? ये नदी के रेफरेंस से पूछा है मैंने कि शरद पूर्णिमा का मेला मध्य प्रदेश में कौन सी नदी के बैंक्स पे लगता है, बताइए। Tawa river, Mahi river, Narmada river, Wainganga river. Sharad Purnima का मेला मध्य प्रदेश में कब लग, कौन सी नदी के बैंक्स पे लगता है? Tawa river, Mahi river, Narmada river, Wainganga river. ऐसा क्वेश्चन जो एग्जाम में तुक्का मारने पे मजबूर कर देगा, थोड़ा सा टफ, थोड़ा सा इजी, मीडियम लेवल का क्वेश्चन इसको बोल सकते हो, लेकिन टफ की तरफ ज़्यादा जा, जाता हुआ दिखाई देगा। और जिस हिसाब से कमेंट आ रहे हैं उस हिसाब से स्थिति गंभीर भी हो जाती है। जल्दी जल्दी बता दो। पठान साहब, आस्था, प्रियंका, महिमा, दीपिका बोल रही है माही, अंकिता, सभी लोग इसका आंसर बिल्कुल सही पकड़ा है आप लोगों ने। इसका आंसर होगा नर्मदा रिवर। शरद पूर्णिमा का मेला जो है आपका कहाँ लगता है? नर्मदा रिवर के तट पे लगता है। और ये बेसिकली कहाँ लगेगा? नर्मदापुरम में लगेगा। तो इस फैक्ट को भी यहाँ से याद रखिएगा थोड़ा सा कि कहाँ लगता है, नर्मदापुरम में लगता है। तो एक फैक्ट यहाँ से ये भी आ जाएगा, कौन सा? शरद पूर्णिमा का मेला। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, which river is known as Pushpavati? Madhya Pradesh की कौन सी नदी को पुष्पावती भी कहते हैं? हमारे यहाँ हम देखते हैं ना कि अलग अलग नाम है, चंबल को बोलते हैं चरमावती, बेतरा को बेतवा को बोलते हैं बेतरावती। तो अब ये बता दो कि पुष्पावती किसको बोलते हैं, है ना, जल्दी बताइए। पुष्पावती मध्य प्रदेश में किसको कहा जाता है? ऑप्शन में है पार्वती, पद्मावती, पाहुज और रीवा। पद्मावती, पुष्पावती, सही बात है। नीलेश पचफरिया जी बोल रहे हैं पार्वती नदी को कहते हैं। हो सकता है नीलेश जी, देखना पड़ेगा, पहले बता लो जल्दी। Which river is known as Pushpavati?
मैं ही दे देता हूँ आंसर, तुम लोग नहीं दे रहे हो, है ना। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर होगा पाहुज रिवर, जो कहाँ ट्रैवल करती है? पाहुज रिवर बेसिकली आपका शिवपुरी में ट्रैवल करती है। तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा कि आपका जो है पुष्पावती किसको कहते हैं? पुष्पावती आपका बेसिकली पाहुज रिवर को कहते हैं। तो ये भी फैक्ट यहाँ से हमको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Rajiv Sagar dam is situated at, Rajiv Sagar बांध मध्य प्रदेश में कहाँ बना है? तो बताइए इसमें। आनंद क्लासेस बोल रहे हैं सोर्स ऑफ स्टडी बता दीजिए प्रीलिम्स के लिए, है ना। तो अगर आप सोर्स ऑफ स्टडी की बात करना चाहते हैं तो कल एक live Class है प्रीलिम्स की स्ट्रैटेजी को लेके, तो उसके बारे में नोटिफिकेशन आ जाएगा चैनल पे, तो वहाँ पर आपको पूरी लाइव स्ट्रेटेजी मध्य प्रदेश पीएससी प्रीलिम्स को यूनिट वाइज लेके मैं कल वीडियो लेके आऊँगा, तो वहाँ पर आपको पूरा मिल जाएगा जो जो किस जिस जिसके डाउट है प्रीलिम्स रिलेटेड, ठीक। तो बताइए यहाँ से कि राजीव सागर डैम मध्य प्रदेश में कहाँ पर है, जल्दी। मैक्सिमम लोग आंसर सही दे रहे हैं, बिल्कुल इसका सही आंसर क्या होगा? बालाघाट होगा इसको हम लोग। और ये जो डैम बना हुआ है कौन सा, आपकी एक नदी है जिसका नाम है बावनथड़ी, और बावनथड़ी किसकी ट्रिब्यूटरी है? बावनथड़ी है आपकी वेनगंगा रिवर की ट्रिब्यूटरी है। तो ये भी याद रखिएगा कि बावनथड़ी नदी पे जो प्रोजेक्ट बना हुआ है उसको राजीव सागर के नाम से भी कहा जाता है। तो ये फैक्ट भी अपना इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट है Dhuti dam constructed across which river. Dhuti dam constructed across which river. तो ये जो धूती डैम है वो कहाँ बना है? धूती डैम जो है आपका, ज़्यादा इसमें समय लूँगा, सीधा मैं आंसर बता देता हूँ। धूती डैम जो है वेनगंगा रिवर के ऊपर बना हुआ है। कौन से ईयर में? 1923 में इस डैम का कंस्ट्रक्शन हम मानते हैं, और इसी के ऊपर मध्य प्रदेश की पहली जो कैनाल है वो बनाई गई थी। तो ये भी याद रखिएगा, first canal project of MP जो है यहीं पर बना था धूती डैम के ऊपर। और ये बेसिकली आपको मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में दिखता है? ये आपको मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में दिखता है। तो ये एक और फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। फिर यहाँ से Palakmati irrigation tank, Palakmati irrigation tank Madhya Pradesh में कहाँ पर है? बहुत इंपॉर्टेंट, अगर आप मध्य प्रदेश इरिगेशन डिपार्टमेंट की साइट पे जाओगे तो आपको इसके बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी कि पलकमती इरिगेशन टैंक कहाँ है, रायसेन, बैतूल, अलीराजपुर, नीमच। जल्दी जल्दी इसका आंसर बता दीजिए, बाकी मैं दो मिनट में फिर इसका आंसर बता ही दूंगा आपको, क्योंकि आप लोग लेट कमेंट कर रहे हो बहुत ज़्यादा, है ना। Palakmati irrigation tank situated at Raisen, Betul, Alirajpur, Neemuch. जैसे ही हम लोग इसको देखते हैं तो एक फैक्ट याद आता है कि भोपाल स्टेट में इरिगेशन को प्रमोट करने के लिए एक टैंक बना था, पलकमती टैंक, जो आज की तारीख में रायसेन जिले में पड़ता है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? इसका आंसर पड़ जाएगा क्या? रायसेन डिस्ट्रिक्ट में आपका पलकमती टैंक पड़ेगा। फिर नेक्स्ट जा रहे हैं, Nal Sesha dam of Balaghat constructed across which river. अब मैंने तुमको एक और फैक्ट एडिशनल क्वेश्चन में ही देने की कोशिश की कि नाल सेशा डैम जो है बालाघाट का, वो कौन से रिवर के ऊपर बना हुआ है।
Thel river, Bagh river, Chandan river, Kathni river. कौन कौन से? Thel river, Bagh river, Chandan river और आपका कथनी रिवर। तो बताइएगा नाल सेशा डैम जो है बालाघाट का वो कौन सी नदी के उस पर बना हुआ है? थेल, बाघ, चंदन और कथनी रिवर, इसमें से किसके ऊपर बना हुआ है? बहुत आसान क्वेश्चन है। गोविंदा, रक्षिता इसका आंसर दे भी रहे हैं और इसका आंसर बिल्कुल आप लोग जो गैस कर रहे हो, जो सही जा रहा है इसका आंसर, इसका आंसर बिल्कुल ही सही है। इसका आंसर जो आप देखोगे चंदन रिवर के ऊपर आपको दिखता है। चंदन रिवर कहाँ है आपका? बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में, Nal Sisha dam Balaghat. Additional fact है, एड ऑन कर लेना, थोड़ा सा आपका कॉन्फिडेंस बढ़ा देगा, ठीक। फिर former chief minister Madhya Pradesh Kailash Chandra Joshi belong to which district of Madhya Pradesh? KC Joshi ji जो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं, जो राज्यसभा के मेंबर भी रहे हैं, जो लीडर ऑफ जो आपके लोकसभा के मेंबर भी रहे हैं कैलाश चंद्र जोशी जी। तो ये कैलाश चंद्र जोशी जी जो है, इनके बारे में जब हम बात करते हैं तो बताइएगा कि मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। जैसे अगर इसकी बात करते हैं तो हमारे पास एक चीज़ निकल के आती है कि जो कैलाश चंद्र जोशी जी जो है, यहाँ से अब मैंने जल्दी जल्दी बता दो, नरसिंहपुर, भोपाल, ग्वालियर, देवास, कहाँ पर इनका बर्थ हुआ है? तो कन्नौज बता रहे हैं डी, हलिया पठान डी, ज्योति कन्नौज डी, और इसका आंसर बिल्कुल सही है। इसका आंसर आपको मिलेगा देवास। तो ये हाट पिपलिया करके एक जगह पड़ती है, कौन सी जगह पर? देवास में, तो इसको भी याद रखिएगा, हाट पिपलिया देवास, ठीक रहेगी बात याद। तो इसको एक को भी यहाँ से थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक। आगे चलते हैं फिर, जैसे आगे यहाँ से तो Chillar dam is situated in which district? Chillar dam is situated in which district? Indore, Sehore, Shajapur, Nota. जल्दी बताइएगा। Chillar dam is situated in which district? Indore, Sehore, Shajapur, Nota. जैसे कि हम लोग देखते हैं तो ये जो चिल्लर डैम है ये मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले में हमको दिखता है। और इसी चिल्लर डैम के बारे में अगर मैं आपको एक बात बता दूं या शाजापुर जिले के बारे में बात करें तो शाजापुर से रिलेटेड है कौन आपके? बालकृष्ण शर्मा नवीन, बालकृष्ण शर्मा। दूसरी बात है शाजापुर जिले में आपको एक और चीज़ दिखाई देती है कि कंस वधोत्सव, कंस का वधोत्सव जो है, मतलब कंस के वध का उत्सव जो मनाया जाता है वो कहाँ पर मनाया जाता है? ये भी शाजापुर डिस्ट्रिक्ट मनाया जाता है। उसके अलावा आप देखोगे बाबा गरीबनाथ का मेला, किसका मेला? बाबा गरीबनाथ का मेला। तो ये जो बाबा गरीबनाथ का मेला है ये भी आपका कहाँ लगता है? शाजापुर जिले में लगता है। तो ये भी फैक्ट यहाँ से हमको याद रखना है कि बालकृष्ण शर्मा नवीन का बर्थ भी शाजापुर में, कंस वधोत्सव भी शाजापुर में, बाबा गरीबनाथ का मेला भी यहाँ से, और चिल्लर डैम भी शाजापुर डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है, ठीक। तो इस फैक्ट को भी यहाँ से थोड़ा सा याद रखिएगा। फिर एक और फैक्ट है, which of the first CM of MP who also acted as leader of opposition, कि मध्य प्रदेश के वो पहले ऐसे कौन से सीएम हैं जो लीडर ऑफ अपोजिशन के रूप में भी जिन्होंने काम किया है। जल्दी जल्दी इस फैक्ट को बता दीजिए, बहुत बेसिक क्वेश्चन है। नरेश चंद्र सिंह, दिग्विजय सिंह, कमलनाथ और वीरेंद्र कुमार सखलेचा, मध्य प्रदेश के वह पहले मुख्यमंत्री जो लीडर ऑफ अपोजिशन भी रहे हैं।
जल्दी। तक्षा, रामकृष्ण, प्रियंका, रक्षिता, रागनी, सभी लोगों ने उसका आंसर सही दिया था सी लास्ट क्वेश्चन का। यही बता दो, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी। दीपिका पाटीदार कमलनाथ बता रही है, रागनी जाटव भी शायद कमलनाथ, तरुण साहू भी सी, सौरभ शर्मा डी, अंकिता भदौरिया भी जी भी डी बता रही है, दीपेश ब्राह्मणे भी कमलनाथ बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। Raunak Gunjal leader of opposition, Anand Patidar भी कमलनाथ बता रहे हैं। फंस गए आप लोग तो इसमें, इसका आंसर तो ये आएगा वीरेंद्र कुमार सकलेचा, कमलनाथ इसका आंसर नहीं है, तो याद रखिएगा इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर आएगा आपका वीरेंद्र कुमार सकलेचा जी। याद रखिएगा वीरेंद्र कुमार सकलेचा जी का जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था, मध्य प्रदेश के मंदसौर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। ये मध्य प्रदेश के सीएम भी रहे हैं, ये मध्य प्रदेश के डेप्यूटी सीएम भी रहे हैं, है ना। और इसी के साथ आपको दिखेगा कि ये लीडर ऑफ अपोजिशन भी रहे हैं, ये लोकसभा के मेंबर भी रहे हैं, ये राज्यसभा के मेंबर भी रहे हैं। तो ये आपके कौन है, वीरेंद्र कुमार सकलेचा जी है, मंदसौर डिस्ट्रिक्ट में इनका बर्थ हुआ है। तो इसका आंसर क्या आएगा, डी, ना कि कमलनाथ जी। तो दीपिका पाटीदार बोल रहे हैं सर कमलनाथ भी बने थे ना, बिल्कुल बने थे, लेकिन आप ये देखो ना, मैंने पूछा है फर्स्ट कि सबसे पहले कौन से बने, जल्दीबाजी थोड़ी नहीं करना है अपने कोई कौन, मैं ये थोड़ी नहीं पूछा कि कौन कौन है, हमको ये बताना है कि सबसे पहले कौन बने, तो सबसे पहले कमलनाथ बने थे, इस चीज को ये सॉरी वीरेंद्र कुमार सकलेचा बने थे, याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जाता है, Gulab Sagar project located in which district के मध्य प्रदेश में गुलाब सागर डैम कहाँ है, नाम से ही दिख रहा है, पकड़ लोगे, सागर सतना सीधी सिंगरौली, कि गुलाब सागर डैम कहाँ है। जल्दी, ज़्यादा समय नहीं लूंगा, दस सेकंड में इसका आंसर बताने की कोशिश करिएगा कि गुलाब सागर डैम मध्य प्रदेश में कहाँ पर है। अगर मैं आपको इसमें हिंट दे दूं कि ये जो गुलाब सागर डैम है वो महान रिवर के ऊपर बना हुआ है। कौन सी रिवर के ऊपर? महान रिवर के ऊपर जो है गुलाब सागर डैम बना हुआ है। तो इसको यहाँ से थोड़ा सा याद रखिएगा। और इसी गुलाब सागर डैम की जब हम बात करते हैं तो ये मध्य प्रदेश के कौन से जिले में है, तो सही बात है, सब लोग कितना सही बता रहे हो कि इसका आंसर जो होगा सीधी डिस्ट्रिक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नर्मदा पार्वती लिंक प्रोजेक्ट को अप्रूवल कौन से ईयर में मिला है? नर्मदा पार्वती लिंक प्रोजेक्ट को अप्रूवल कौन से ईयर में मिला है? सब लोग, रक्षिता, ज्योति, सबके आंसर बिल्कुल सही है, ममता मुवेल वगैरह का। लेकिन अगला क्वेश्चन थोड़ा सा टफ कर रहे हैं कि नर्मदा पार्वती लिंक प्रोजेक्ट, कौशल आंसर भी सी था। अब बताइए नर्मदा पार्वती लिंक प्रोजेक्ट को अप्रूवल गवर्नमेंट ने किस ईयर में दिया है, बताइए। 2019, 2017, 2015 और 2022। तो इसको भी थोड़ा सा यहाँ से हमको याद रखना है, जल्दी बताइएगा।
C D A C D A, सब लोग इसका अलग अलग आंसर बता रहे हैं। और इसका जो बेसिक सा जो आंसर आप देखोगे, इसका आंसर आप क्या देखोगे, इसका आंसर दिखाई देगा बी। इसका आंसर आपको क्या दिखाई देगा, इसका आंसर आप देखोगे, इसका आंसर आपको दिखाई देगा कि Narmada Parvati link project approved in the year 2017 by Madhya Pradesh government. तो इसको भी यहाँ से फैक्ट को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jal Abhishek campaign started by MP government in which year, and the options are 2010, 2008, 2006 and 2012। तो इसमें बताइए कि जल अभिषेक कैंपेन कौन से ईयर में एमपी गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था। बहुत एक और बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। 2010, 2008, 2006 और 2012 है ना। ऑप्शन में अब कौशल लोधी बता रहे बी, ममता मोबाइल जी ने तो मैसेज डिलीट कर दिया, सौरभ शर्मा पहले वाले आंसर शायद सी बता रहे हैं अभी के। जल्दी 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 आंसर बता दो। जब तक तुम आंसर बता रहे हो मैं भी आंसर बता ही देता हूँ। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हमको दिखाई देगा 2006 कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने अपना जल अभिषेक कैंपेन स्टार्ट किया था कब, 2006 में। रक्षिता, प्रियंका, आप सभी के आंसर सही है। फिर एक और है, which of the following pair is incorrectly matched. इसमें से वो कौन सा पेयर है जो इनकरेक्टली मैच्ड हमको दिखाई दे रहा है, जल्दी बताइए कि which of the following pair is incorrectly matched, जल्दी बताइएगा। Which of the following pair is incorrectly matched. Bandhavgarh national park Umaria, अगर हम बांधवगढ़ नेशनल पार्क की बात करते हैं तो 1968 में बांधवगढ़ नेशनल पार्क बना था। कब बना था? 1968 में। दूसरा ऑप्शन है माधव नेशनल पार्क, तो माधव नेशनल पार्क हमको दिख रहा है 1958 के आसपास माधव नेशनल पार्क बना है। फिर कान्हा नेशनल पार्क हमको दिख रहा है, तो कान्हा नेशनल पार्क बना है आपका 1955 में। और फिर है संजय डुबरी नेशनल पार्क 2008 के आसपास हमको दिखता है। तो आप अपने ये बताइए कि इसमें से वो कौन सा नेशनल पार्क है या जिसको इनकरेक्टली मैच है। तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क उमरिया में है, बिल्कुल सही है। माधव नेशनल पार्क शिवपुरी में है, बिल्कुल सही है। कान्हा नेशनल पार्क आपका मंडला में है, बिल्कुल सही है। और संजय डुबरी नेशनल पार्क पन्ना में गलत है। इसका आंसर क्या होगा? संजय डुबरी नेशनल पार्क, क्योंकि संजय डुबरी नेशनल पार्क जो है आपको मध्य प्रदेश के सीधी डिस्ट्रिक्ट में दिखता है। तो इस फैक्ट को भी थोड़ा सा याद रखिएगा। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। तो इतने फैक्ट्स हम लोगों ने यहाँ पर देखे थे और लगभग ये आपका जो आज के जो क्वेश्चंस थे मैंने जल्दी जल्दी सॉल्व कराने की कोशिश की। और बाकी कल हम लोग प्रीलिम्स की स्ट्रैटेजी भी डिस्कस करेंगे। जिसको प्रीलिम्स में थोड़ा बहुत डाउट है तो वो कल इसको देख सकता है और फिर हम लोग आगे देखेंगे क्या करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.